ओके एवरीवन, तो अब इस नेक्स्ट वीडियो में हम समझते हैं HTML formatting elements क्या होते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं फॉर्मेटिंग एलिमेंट में सबसे पहले आपको बताऊंगा कि text formatting जो टर्म होता है ये क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम अपना पहले वाला काम करते हैं, ठीक है। एक नई फाइल बना लेते हैं और इसको नाम दे देते हैं टेक्स्ट फॉर्मेट, ठीक है, text format dot H T M L, ठीक है। ये हमने एक नई फाइल बना ली। अब एज it is इसमें बॉयलर प्लेट ले आते हैं, ठीक। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक पैराग्राफ बना देता हूँ। सॉरी, ये कहीं और टाइप हो गया। ओके, सो बॉडी के अंदर मैं एक बना देता हूँ पैराग्राफ, ठीक है, और इस पे लिख देता हूँ this is my text formatting tutorial, ठीक है। चलो अब इससे कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। पहले देख लेते हैं हमारा ये पेज जो है ये लाइव सर्वर पे आया कि नहीं। आम, इसको रिफ़्रेश करते हैं। Yes, text format dot H T M L, okay. इसको थोड़ा सा मैं और जूम कर देता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो। इसको भी जूम कर देते हैं, आ, ओके। चलो, तो जो सबसे पहले जो मैं अभी आप लोगों को बताया कि ये जो text formatting होती है, ये text formatting एक्चुअल में क्या है। जैसे आप इस वर्ड से समझते होंगे फॉर्मेटिंग मतलब किसी भी टेक्स्ट का एक स्पेशल फॉर्मेट। मान लीजिए मुझे किसी टेक्स्ट को बोल्ड शो करना है या स्ट्रॉन्ग शो करना है या फिर उसे italic शो करना है, एम्फेसाइज शो करना है, स्मॉलर शो करना है, है ना, या फिर उस पर Subscript या Superscript शो करना है, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि ये सारी स्क्रिप्टिंग जो मैं आपको बता रहा हूँ ये क्या होती है, ठीक है। तो जैसे कि सबसे पहले यहाँ पे हम लिखते हैं बोल्ड का एग्जाम्पल, ठीक है। मैं यहाँ लिख देता हूँ बोल्ड, ठीक है, इससे आपको समझ में आ जाएगा बोल्ड। अब मान लीजिए जैसे ये this is my text formatting tutorial, ठीक है, ये हम लाइव सर्वर पे गए, ये देखिए this is my text formatting tutorial एकदम नॉर्मल लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, इसे बोल्ड करूँगा। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इस पैराग्राफ के बीच में मैं चाह मान लीजिए चाहता हूँ कि पैराग्राफ के बीच में यहाँ पे बी लिख दूँ, ओके, और ये वाला जो इसका क्लोजिंग टैग है ये मैं ले जाता हूँ ट्यूटोरियल के पास, अब इसको सेव करता हूँ तो देखो क्या होगा, ये बोल्ड में आ गया। अब इसी का अगर कोई मैं पार्ट को बोल्ड करना चाहता हूँ, मैं पूरा बोल्ड नहीं करना चाहता, मान लीजिए मैं केवल दिस को बोल्ड करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, क्लोजिंग टैग यहाँ पे लगा दूंगा, जिससे हमारा दिस वाला पार्ट केवल बोल्ड हो। ये देखो केवल दिस बोल्ड है अभी, ठीक है। तो ये होता है हमारा बोल्ड ऑप्शन एलिमेंट। ओके, अब एक नया एलिमेंट पढ़ते हैं जिसको कहते हैं स्ट्रॉन्ग। ओके, स्ट्रॉन्ग एलिमेंट क्या है, मैं फिर से इसको कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पे इस पूरे पार्ट को, कॉपी, और ये मैंने पेस्ट कर दिया। यहाँ से मैं इस बोल्ड एलिमेंट को हटा देता हूँ, फिर से इसको कॉपी करके रख लेता हूँ ताकि हर बार मुझे लिखना ना पड़े। ओके, अब इसमें देखते हैं जो स्ट्रॉन्ग है ये क्या है। जैसे कि मैं चाहता हूँ कि इस पूरे को स्ट्रॉन्ग कर दूँ, this is my text formatting, तो मैं यहाँ क्या करूँगा, यहाँ पे लिखूँगा स्ट्रॉन्ग। अब देखना ये एक्चुअल में हो क्या रहा है, ठीक है। अब इसको यहाँ से हटा देते हैं, स्ट्रॉन्ग और दिस, अच्छा दिस गायब हो गया। आ, यहाँ पे लगा देते हैं क्लोजिंग के साथ में स्ट्रॉन्ग। ओके, देखो जो हम एम एस वर्ड में फॉर्मेट करते हैं स्ट्रॉन्ग, बोल्ड, इटैलिक, ठीक है, वो HTML में कुछ इस तरह से किया जाता है, ठीक है। अब एक नया एलिमेंट देख लेते हैं, इटैलिक डायरेक्ट। हम सी एस एस से भी किसी भी फॉन्ट का साइज़ चेंज कर सकते हैं, उसकी कलर चेंज कर सकते हैं, उसका स्टैंडर्ड चेंज कर सकते हैं, और यहाँ से अगर आप डायरेक्ट करना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, स्टाइलिंग के थ्रू भी कर सकते हैं, और डायरेक्ट करना चाहें डिसडायरेक्ट भी हो सकता है, ठीक है। अब मैं यहाँ एक नया बनाता हूँ, यहाँ पे दे देता हूँ आई फॉर्मेट। ये क्या होता है आई फॉर्मेट, ठीक है। देखो एंटर, मैं फिर से पैराग्राफ पेस्ट करता हूँ, और अब क्या करूँगा, ये जो है ना, मैं चाहता हूँ कि ये जो text formatting है बस इतना को ही मैं आई करूँ। आई का मतलब italic, तो मैं क्या यहाँ आई लिख दूंगा बस, और इसको क्लोज़ करूँगा, और ये जो लास्ट वाला आई है इस आई को मैं यहाँ पे ले जाऊँगा कि आई क्लोज हो गया। इसको सेव कर देते हैं। अब देखते हैं ये कैसा दिख रहा है। देखो दिस इज़ माई नॉर्मल है, और फॉर्मेटिंग ट्यूटोरियल जिसको हमने आई किया था वो यहाँ पे है।
ठीक है, ये होता है हमारा आई फॉर्मेट। ऐसे ही एक और फॉर्मेट होता है जिसे हम कहते हैं एम। ठीक है, एम का मतलब होता है किसी भी टेक्स्ट को एम्फेसाइज्ड करना। ठीक है, इसको भी लिख देता हूँ मैं एम। ठीक है, एम का मतलब हो गया M P H A S I Z E D, emphasised करना। ठीक है, अब देखो इसका क्या फॉर्मेट होता है। This is my text formatting. तो जस्ट सपोज मैं uh, टेक्स्ट को ले लूँ, text formatting या फॉर्मेटिंग ट्यूटोरियल किसी को भी ले, टेक्स्ट को ले लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं लिख दूंगा ई एम और इसे ओपनिंग करके यहाँ पे मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, केवल टेक्स्ट लेता हूँ। ठीक है, ये देखो ये आ गया, सेव। ये देखो आप केवल दिस इज़ माई नॉर्मल है, फॉर्मेटिंग ट्यूटोरियल नॉर्मल है, बस टेक्स्ट में एम्फेसाइज्ड हुआ है। ठीक है, आप इसको बहुत जगह यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा फीचर होता है ये HTML का। अब एक और नया देख लेते हैं। मान लीजिए हम स्टाइल से या फिर सी एस एस से हम डायरेक्ट किसी भी फॉन्ट को स्मॉल नहीं करना चाहते, हम चाहते हैं कि सब कुछ स्मॉल में आए या फिर एक क्लास के अंदर जो बाकी फॉन्ट्स हैं वो सब नॉर्मल रहें लेकिन पूरे फॉन्ट नहीं। मैं कुछ फॉन्ट को स्मॉल चाहता हूँ और बाकी फॉन्ट को बड़ा चाहता हूँ लेट से। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक स्मॉल एलिमेंट होता है, ठीक है, इसको हम स्मॉल एलिमेंट कर देते हैं, S M A double L. अब मैं फिर से इसको पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे के स्मॉल, मैंने पैराग्राफ फिर पेस्ट कर दिया। ठीक है, अब मैं चाहता हूँ कि ये जो फॉर्मेटिंग है बस यही स्मॉल हो। ठीक है, तो मैं यहाँ क्या करूँगा, इसको यहाँ देके स्मॉल और इसको क्लोज़ करूँगा और यहाँ पर से हम्म, रुकिए काम करते हैं, यहाँ से देते हैं। ठीक है, एस एम ए एल एल। ठीक, ये मैंने इसको क्लोज़ किया, क्लोज़ को कट किया, सॉरी क्लोज़ को डिलीट किया और यहाँ से फॉर्मेटिंग में जाना है हमको और स्मॉल। ठीक है, ये मैं इसको सेव कर देता हूँ। अब आप देखो दिस इज़ माई टेक्स्ट, ये देखो फॉर्मेटिंग वाला जो पार्ट है ये छोटा हो गया।
क्लियर? बाकी सब फॉन्ट्स बड़े हैं। तो अब मैं चाहता हूँ अगर कि ये पूरी लाइन मेरी एक पैराग्राफ में है, बस इतनी बड़ी रहे और बाकी नीचे की लाइन छोटी रहे, तो मैं वहाँ पर इस स्मॉल एलिमेंट का यूज़ करके एक पर्टिकुलर सेगमेंट को छोटा कर सकता हूँ। ठीक है। अब एक और एलिमेंट होता है जिसको हम कहते हैं मार्क, एम ए आर के। ठीक है, ये जो मार्क एलिमेंट होता है ये क्या होता है ये भी समझते हैं। ओप्स, मैंने कॉपी किया हुआ था उसको। ओके, सो ठीक है, एक नया पैराग्राफ बना लेते हैं, लिख लेते हैं, क्यों इतना आलस करना। This is my text formatting tutorial. Okay, अब इसको कॉपी कर लेते हैं यहाँ से ताकि बार बार ना करना पड़े। अब मैं इस मार्क को चाहता हूँ कि ये कहाँ पे मार्क हो, तो मार्क क्या करता है देखो आप, बहुत अच्छा लगेगा आपको। सेम फॉर्मेटिंग को पकड़ते हैं और फॉर्मेटिंग में ही करेंगे जो करेंगे। मैंने अब यहाँ पे लिखा मार्क, ये देखो, ठीक है। अब ये इसको हटा दिया, क्लोजिंग को यहाँ से डिलीट कर दिया क्योंकि मुझे फॉर्मेटिंग वाले पार्ट को मार्क करना है। अब मैं यहाँ पे इसको क्लोज कर देता हूँ, नहीं मैं इसको यहाँ से क्लोज करता हूँ, ठीक है। अब मैं केवल देखो फॉर्मेटिंग में कितना मज़ा आएगा आपको देखने में। ये देखो, this is my text normal है और फॉर्मेटिंग देखो ये येलो कलर में हाईलाइट हो गया। किसी भी HTML डॉक्यूमेंट में अगर आपको ये करना है ना तो ये बहुत मज़ेदार चीज़ है। बाय डिफ़ॉल्ट इसका कलरिंग भी चेंज की जा सकती है, वो सी एस एस पार्ट हो जाता है, बट बाय डिफ़ॉल्ट इसका येलो कलर ही होता है, ठीक है। और ये फॉर्मेटिंग, ये जो एलिमेंट है ये एक्चुअली बहुत काम आता है कई बार कोई एजुकेशन वेबसाइट बनाने में या ऐसी कोई वेबसाइट बनाने में जहाँ पर हमको किसी भी चीज़ को हाईलाइट करना है। ओके, अब एक और एलिमेंट समझते हैं <coughs> जिसे हम कहते हैं डेल एलिमेंट, ठीक है। एक यहाँ नया बनाता हूँ जिसे और यहाँ लिखता हूँ डेल और एंटर करता हूँ और वापस अपने पैराग्राफ को पेस्ट करता हूँ। अब मान लीजिए मुझे आम, आ, कोई भी स्ट्राइक आउट आप समझते हैं ना, स्ट्राइक आउट जो हम एम एस वर्ड में यूज़ करते हैं, एक बीच में डंडी आ जाती है, एक लाइन आ जाती है और वो ऐसा लगता है कि कटा हुआ है, तो वो सेम पोर्शन यहाँ पे हम डेल एलिमेंट के थ्रू यूज़ करते हैं। जैसे ये फॉर्मेटिंग को मैं स्ट्राइक आउट करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर उस डेल एलिमेंट का यूज़ करूँगा, ठीक है। और ये इसको क्लोज़ कर दिया। अब इसको फॉर्मेटिंग को यहाँ पर से जाके ये हम डेल को क्लोज़ कर देते हैं। अब आप देखो, ये देखो आप नीचे, दिस इज़ माई फॉर्मेटिंग वाला पार्ट क्या हो गया, स्ट्राइक आउट हो गया।
ठीक है, ये एक टेक्स्ट का फॉर्मेट। एक और, अब एक और फॉर्मेट होता है जिसे हम कहते हैं इंस। इंस क्या होता है, जैसे कि, अ, मान लीजिए आपको, अ, कोई टेक्स्ट है, वो ये डिफाइन करना चाहता है ब्राउज़र पे कि, अ, कोई भी डॉक्यूमेंट, अ, वहाँ पे इंसर्ट हो रहा है या फिर वहाँ से कटा हुआ है। जैसे स्ट्राइक आउट की जगह पे हम किसी चीज़ को अगर रिप्लेस करना चाहते हैं, लेट्स से, अ, या कोई डॉक्यूमेंट पार्ट को रिप्लेस करना चाहते हैं, तो वहाँ पे हम इस इंस का यूज़ करते हैं। ये मैं आपको डेमो दिखाता हूँ तो आपको और क्लियर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे लिखता हूँ इंस, I N S, okay, और फिर से पैराग्राफ पेस्ट करता हूँ। अब मैं क्या चाहता हूँ कि ये जो फॉर्मेटिंग वाला पार्ट है ना, ये फॉर्मेटिंग वाला पार्ट यहाँ पे क्या हो जाए, ये तो स्ट्राइक आउट हो जाए। ठीक है, जैसे कि आ, मैंने डेल प्रॉपर्टी यूज़ करी, ठीक है, और इसको क्लोज़ कर दिया, और क्लोज़ करने के बाद मैं इस प्रॉपर्टी को, ओके, ये मैंने क्लोज़ कर दिया तो मेरा, अ, डेल प्रॉपर्टी बन गया, मतलब स्ट्राइक आउट हो गया ये वाला एरिया। अब मैं यह चाहता हूँ कि इस स्ट्राइक आउट वाले एरिया के बाद में इंस्टेंट उसके बाद में एक और इंसर्टिंग वैल्यू आए आई एन एस, ओके, और फॉर्मेटिंग की जगह पे ये दिखाए कि नॉट formatting. जस्ट सपोज हमने एक, एक वर्ड डाला हुआ है, तो देखो ये क्या शो करता है। ये देखो आप, this is my text formatting not formatting tutorial, मतलब फॉर्मेटिंग को हटा के नॉट फॉर्मेटिंग की वैल्यू को हमने शो किया है, एक तरह से रिप्लेसमेंट दिखाया है हमने। ठीक है, ये होता है हमारा इंस का फॉर्मेट। इसी में एक और फॉर्मेट होता है जिसे हम कहते हैं सब स्क्रिप्ट Superscript. ठीक है, सब स्क्रिप्ट एलिमेंट क्या होता है, जैसे कि मैं यहाँ बना देता हूँ, ठीक है, और सब स्क्रिप्ट, ठीक, और ये एंटर, फिर मैंने ये पैराग्राफ को, ओ शिट, फिर से पैराग्राफ गया, तो एक काम करते हैं ना, कोई छोटा वाला उठाते हैं, ये वाला उठा लेते हैं, कॉपी पेस्ट, इसका बी हटा देते हैं, और okay, now it's looking good, copy. ठीक है, अब सबस्क्रिप्ट इसमें करते हैं तो क्या होगा, जैसे कि मैं चाहता हूँ कि ये जो फॉर्मेटेड वाला पार्ट है फिर से इसको मैं सबस्क्रिप्ट कर दूँ, तो मैं यहाँ वैल्यू यूज़ करूँगा सब और फिर इसको यहाँ पे आके क्लोज कर देता हूँ सब, ठीक है। अब आप देखो ये कैसा दिखता है, ये देखो आप, this is my text formatting, ये नीचे की तरफ चला गया। खासकर ये किस वैल्यू पे आएगा आपको और समझ में आता है। अब मान लीजिए मैं यहाँ पे फॉर्मेटिंग की जगह पे लिख देता हूँ एक्स, या फिर आ, इसकी जगह पे नहीं, मैं लिखता हूँ यहाँ पे लिखता हूँ टू, ठीक है, और यहाँ पे लिखता हूँ एक्स, और इसका स्पेस कम कर देता हूँ। अब आप देखो ये कैसा दिख रहा है, ये देखो एक्स टू। अब आप समझ गए होंगे कि इसका Subscript का यूज़ क्यों किया जाता है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत कॉमन है, बहुत कॉमन। तो जब भी आपको कोई वैल्यू इस तरह से डिफाइन करनी है तो आप Subscript एलिमेंट का यूज़ करेंगे। ऐसे ही सेम होता है एक जिसे हम कहते हैं Superscript, Superscript, ठीक है। फिर से हम पेस्ट करते हैं, फिर से हम यहाँ पे, मैंने फिर से पैराग्राफ खो दिया, तो फिर मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, कॉपी करके फिर यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और इसको यहाँ से हटा देते हैं। यहाँ पे हमारा था फॉर्मेटिंग, तो अब फॉर्मेटिंग रहने देते हैं, अपन x की वैल्यू ही ले लेते हैं, ठीक है, टेक्स्ट x, और आगे इसके कुछ और वैल्यू ले लेंगे अभी Superscript समझने के बाद। तो Superscript क्या होती है, जैसे कि x to the power हमको सिक्स करना है, x to the power two करना है, तो हम क्या करेंगे, x के बाद यहाँ पे देंगे एस यू पी, ओके, और इसके अंदर दे दूंगा मैं टू, सेम, ठीक, बस वहाँ पर यहाँ पे Subscript थी एस यू बी और यहाँ पे एस यू पी। अब मैं इसको सेव कर देता हूँ। अब आप देखो फिर से नीचे x to the power two, ये सब में नीचे था और सब में एस यू पी में ऊपर, ठीक है। तो ये जो मैंने आप लोगों को अभी बताया ये टोटल HTML के फॉर्मेटिंग एलिमेंट्स थे, ठीक है, जैसे S T M bold, strong, italic, ठीक है, emphasize text, small, mark, del, insert, subscript and superscript. ये बहुत कॉमनली यूज़ होने वाले एलिमेंट्स होते हैं, तो इनका यूज़ जब भी आप कोई वेबसाइट बनाएं या कोई एप्लीकेशन बनाएं ज़रूर करिएगा, ठीक है। ये मैंने टेक्स्ट फॉर्मेट नाम से फाइल सेव करी है, आप लोगों को यहाँ से रेफरेंस मिल जाएगा और जो मैं वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन दूंगा वहाँ से आप जाके इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, ओके। तो ठीक है, अगले वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, एक नए एलिमेंट के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है।